तो अभी मैं जल्दी से कुछ नाश्टा बनाने की कोशिश कर रहा हूँ ज्यादा तर चीजें करीब करीब खत्म हो गई है तो ये एक भारतिय तरीका है इसको आम तोर पर पंचामरतम कहा जाता है यानि पांच चीजें जो जीवन के लिए अमरित है पर मुझे अभी जितनी भूख लगी है उस हिसाब से मैं इसमें पांच से ज्यादा चीजें डालके और बहतर बनाऊंगा तो क्योंकि सारी सबजियां खत्म हो गई हैं और फ्रिज में रखने लायक हर चीज खत्म है ओ, खुशकिस्मती से सिर्फ मेरे प्यारे केले बचे हैं आप उन्हें फ्रिज में नहीं रख सकते तो वे ठीक हैं तो ये एक सरल भारतिय तरीका है केले को काटना और उसमें थोड़ा शहद घी दही मिलाना और दही देखता हूँ, मेरे खयाल से वो अभी भी ठीक होगी तो मुझे लगता है, हाँ बस केले के पतले पतले टुकड़े करें जैसे भी आप चाहते हैं अगर आप इसे बिल्कुल मैश किया हुआ चाहते हैं तो बहुत पतला काटिये वरना बस ऐसे इसके बारे में कई सारी बातें कही गई हैं कि इन पांच चीजों को संतुलित तरीके से मिला कर पंचामरित खाना हर तरह की थाइरोड संतुलन के लिए बहुत अच्छा है मुझे कोई थाइरोड समस्या नहीं है, लेकिन हर हर चीज को संतुलित रखने में कोई बुराई नहीं है क्योंकि ये हर इनसान के शरीर, मन और पूरी खुशाली के लिए बहुत जरूरी है तो थाइरोड एक चीज है, कुछ आईरवेद के जानकार ये भी कहते हैं कि ये कैंसर से भी बचाता है मैंने उस पहलू पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया है तो मुझे कोई ऐसी समस्या नहीं है पर एक समस्या है अच्छा रेफ्रिजरेटर नहीं है तो मेरा भोजन खत्म हो गया है और इस भारतिये तरीके से एक बढ़िया नाश्ता तयार हो गया है जब मैं फार्म पर अकेला रहता था तब मैंने इसे कई बार बनाया है और इससे मेरा काम चलता रहता था बस देशी केले और कुछ सामगरी अगर आपके पास सारी चीजे न भी हों तो भी आप बना सकते हैं और ये हो गया अब इसमें थोड़ा सा गुड़ ये वास्तव में पाम शुगर है लेकिन साधारन गुड़ भी चलेगा क्योंकि मुझे बहुत भूख लगी है और और मैं अकेला हूँ कोई मुझे रोकने वाला नहीं है तो मैं थोड़ा और गुड़ मिला रहा हूँ ये पाम शुगर है पाम के पेड़ का घी ए घी मुझे घी ज्यादा पसंद नहीं है तो मैंने थोड़ा ही डाला है आप जितना चाहें डाल सकते हैं ये जरूरी है बिना इलाईची के इसमें मनचाहा स्वाद नहीं आएगा अरे ये कोई कुकिंग शो नहीं है ये जान बचाने का शो है ठीक है ये कुकिंग शो नहीं है अगर आप थोड़े से केलों के साथ कहीं फस जाएं तो कैसे जी सकें ये इसके बारे में है वैसे आज क्योंकि क्योंकि मेरे पास थोड़ा समय है मैंने थोड़ा बहुत टेकनोलिजी की परताल की और मेरे पास दो कैमरे है क्या आप इससे देख सकते हैं उमीद है दूसरे कैमरे में मेरा चेहरा आ गया है या पता नहीं इसने मुझे दो भागों में काट दिया है ये ठीक है थोड़े इलाइची की जरूरत है बात आपको केले खाना सिखाने की नहीं है बात ये है कि जिन्दगी में एक अजीब घटना हो जाए कि आप भूखे हैं और आपके पास सिर्फ कुछ केले हैं ये रहा और मुझे उमीद है कि ये मेरी थोड़ी समस्या है कि सामान को वापस उसी जगा नहीं रखा जाए तो फिर ढूणना मुश्किल होता है मैं पिछले 49 सालों से घूम रहा हूँ मैं ज्यादा शहद डाल रहा हूँ क्योंकि शायद देर शाम तक मैं और कुछ नहीं खाऊंगा क्योंकि मैं बाहर का खाना नहीं खा रहा हूँ हर चीज यहीं है शहद को चम्मत से निकालने में यही समस्या है केवल यही तरीका है और यही काम करता है मैं काफी समय से शहद का अलग-अलग तरीकों से इस्तमाल करता रहा हूँ शहद को हटाने का एक मात्र तरीका खुशकिस्मती से बड़ी खुशकिस्मती है तो भी दही ज्यादा अच्छी हालत में नहीं है यह थोड़ी खटी हो गई है पर फिर भी खाने लायक है इसलिए मैंने ज्यादा शहद डाला है सवभागय से सवभागय से यह भारतिय तरीके हैं मैं फार्म में इस तरह से बिलकुल अकेले रह चुका हूँ जहां मेरा भोजन केवल मूंग फली या नारियल होता था तो मूंग फली या नारियल और अगर आपके पास ताजा नारियल हो बिना कटा तो समझे कि महीने दो महीने या अगर चाहें तो तीन महीने तक के लिए आपके पास पैक्ट भोजन है एक समय मैं महीनों तक ऐसे रहता था बस भीगी मुंगफली और केले और केला गरीबों का भोजन था और मैं कुछ हद तक उसकी बदौलत जिया क्योंकि आप कुछ केले लेकर जीवन चला सकते हैं या फिर मैं नारियल खाता था बिना कटा नारियल और जब भूख लगी हो तो बस पानी पिएं और उसका गुदा खा ले इससे आपको पोशन मिल जाता है इसने मुझे काफी लंबे समय तक जीवित और स्वस्त रखा ये बात आपको माननी पड़ेगी आज का पंचामरत बहुत खास है क्योंकि जैसा की मैंने कहा शायद शायद नहीं बलकि निश्चित रूप से देर शाम तक के लिए यही मेरा भूजन है और मुझे ड्राइव करना है शायद मैं थोड़ा बाहर घूमूँगा फिर खाऊंगा ये थोड़ी किश्मिश है देखिए ये सारी अच्छी चीज़े हैं सूखे मेवे वगेरा क्योंकि ये बिना रेफ्रिजरेटर के रह सकती है और आप बिना भूख से मरे ये अच्छी चीज़े हैं ये आप में किसी तरह से परियाप्त उर्जा भर देती है तो आम तोर पर इसमें पांच चीज़े हैं पर मेरे हिसाब से मैंने और भी चीज़ें डाली है केला, नारियल, शहद, पाम शुगर या गुड घी, थोड़ा दही मेरे ख्याल से इससे खटा नहीं होगा हाला कि दही ठीक से नहीं रखा गया था इसलिए मैंने थोड़ा ही डाला और ये मेरे पास थोड़े काजू भी हैं और इन्हें थोड़ा काटें जिससे ये ऐसे अलग न दिखें जैसे कि कुछ शरारती लोग दुनिया में दिखते हैं नहीं नहीं, मैं थोड़ा मजा कर रहा हूँ पर क्या करूँ? मैं भूखा हूँ भूखा इंसान आम तोर पर गुस्सा हो जाता है पर मैं गुस्सा नहीं हूँ मैं भूखा हूँ तो आप थोड़ा बरदाश्ट कीजिए मुझे थोड़ी शरारत करने दीजिए तो मैंने शरारती लोगों के साथ हर जगा बहुत समय बिताया है तो मैं एक दिन के लिए भी शरारत से दूर नहीं रह पाता तो काजू डालना अच्छा है और सबसे बड़ी बात ये काजू जब मैं हिमाले में अकेले ही लंबी यात्रा करता था तब अधिकतर काजू किश्मिश खोपरा यानि सुखा नारियल ही थे जिनकी बड़ालत मैं जिन्दा रहा मैं उनको भूला नहीं हूँ मैं हमेशा उनका भारी रहा हूँ तो उन्हें मैं हमेशा साथ रखता हूँ जहां मैं हूँ वहाँ ये हैं क्योंकि मेरी जिन्दगी ऐसी रही है कि हर समय उचित भोजन मिलना संभव नहीं रहा है पर महामारी के दौरान ये मुझे ठीक से मिलता रहा है क्योंकि मैं अधिकतर घर पर रहा हूँ चाहे भारत हो या यहां लेकिन एक बार फिर खाना बदोशी की लालसा एक बार भी बंजारी लालसा मुझे इस छोटे से केमपर में ले आई है नहीं नहीं अभी बहुत काम करना है होटल या अन्य जगहों में संक्रमित होने के बजाए केमपर या चलते फिरते घर में रहना ठीक है कुछ लोग सोचते हैं कि केमपर एक एश की चीज है नहीं हर रोज बहुत सारा काम रहता है जब घर घूमता फिरता है तो बहुत काम रहता है रहा मेरा नाश्ता आज मैं थोड़ी टेक्निकल उचाई पर हूँ क्योंकि मैं एक साथ दो कैमरे इस्तमाल कर रहा हूँ इससे बहतर क्या होगा आपको मेरा नाश्ता पसंद आया शमा करें आज के लिए मेरे पास सिर्फ यही है और आप बहुत दूर है पसंद आपको माईब करें ऑ्रॉप्की मा झांको क्योंकि मैं खर फने समय को अजाल अरी सौरी मैं इस बहुत श Lu史ता5 hiÓ था यह मैं अजपको मैं